तो आज है नौरात्री का दूसरा दिन और दूसरे दिन मैं बना रहे हूं नौरात्री स्पेसल ब्रत के लिए बहुत ही टीस्टी वाला रायता वो भी स्वीट पटैटो से तो इसे बनाना बहुत असान है फस्ट आफ आपको लेना है दही एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ अगर आपको मीठा खाना पसंद है तो आप चीनी डाल सकते हो उपर से थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे फ्रूट से और इसके बाद हमारा बहुत ही लजी स्वीट पिटेटो का रायता बनके हो जाएगा तयार तो इस नौरात्री पर आपको जुरू ट्राए करना है हाई आज है नौरात्री करटी थ्री और आज में बना रही हूँ बढाम की डोडा वर्फी इसे बनाने के लिये मैंने बढाम लिया उसको धोया है और इसके बाद Sheriff में उसको चिलके के साथ चला लिया उसकी बढ़ हाई गर योडर by टैर थोड़ और इस टाइम पे आप क्या करिएगा कि अगर दुकान वाला बनाना हो तो आप इसने कलर का प्रियोग कर सकते हो उसके बाद अच्छे से चला-चला कि जब यह गोल्डेन ब्राउन कलर का हो जाए गैस को बंद कर दीजिए और तुरंत इसको घीर लगे बर्दन में ट्रांसफ तो आज मैं बना रही हूं कुछ असपेसल नहीं बस मैंने थोड़े से चुहाड़े लिये हैं और थोड़े से मुंगफली आपको हो गई कि आज कुछ वीडियो नहीं बना रही हूं क्योंकि पाच्वे दिन हमारे घर पे कोई भी न ऐसे खाता नहीं है बना कि बस फलाहार तो इस वज़े से मैंने चुहाड़े निकाले हैं थोड़े से और मंगफली दोनों को अच्छे से वास करके उसके बाद चुहाड़े का बीज निकाल लिया है क्योंकि वह बहुत ज्यादा टाइट होता है और उसको तोड़ने में पूरा लगता है कि दाती चला जाएगा त अगल आपने नमकीन बनाए कि नहीं ये भी बताइएगा अभी चार दिन बाकी है तो आपनो वह वाले नमकीन बना के जरूर खाइएगा साथ में कुछ फल हो तो वह भी खा लेजिएगा और अगर ये वीडियो की सीरीज अच्छी लग रही हो तो प्लीज लाइक करिए जैसी क्रिसना तो आज मैं बनारी हूँ बहुत ही टेस्टी वाली चाय इसे बनाने के लिए आपको समगरी नेली है क्लोप, ब्लैक पीपर, काड़ आमोंग, फेनल सीट, बेसी लीप और बेलीप बस इतनी समगरी आपको एक जगे कठा करनी है उसके पसचाद गैस ओन करके आपको रख देनी है, एक बाउल में पानी, उसके बाद मैंने पानी में डाल दिया है, चीनी, आप गुड़ भी डाल सकते हो, उसके बाद जो मिस्टर के नाम मैंने आपको बताया थे स्टार्टिंग में, वो मसारे मसाले आप इसमें डाल दीजेगा, उसके बाद धीमें से अच्पे आपको खूब जोड़ जोड़ से पकाना है जब तक इसका सारा और किसमें नहीं आ जाता मैंने इसमें चाय पती नहीं डाला है क्योंकि मुझे चाय पती पीना बिल्कुल नहीं पसंद है आपको भी हो सके तो अवाइड करना जोगे उसके बाद इसको अच्छा से प क्युवंकिं फिल्वर किया आपको इसमें लाइची डाले हैं आपको और भी एकस्ट के मनदस से आपको अच्छा सशेब्त दे Sport यह रंद पो भार तेल करनाहिं घॉल होना चाहिए उसके बाद एक एक करके सभी को डाल दीजिए और मध्यम आज पर खुब अच्छे से सुनहरा कलर होने तक आपको तल लेना है दीजिए तो हमारा ठेकवा बनके हो गया है तयार तो इस छट पूजा के लिए ये रेसिपी आपको सेव कर लेनी है और सेम तरीके से बनाईएगा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और आप इसे महीनों तक इस्टोर करके रख सकते हैं तो वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईए जैसी कृष्णा तो आज है नौरादरी का लास्ट डे और आज मैं बना रही हूं बहुत ही टीस्टी और हेल्थी वाला बनाना से जिसे आप ब्रत में ही नहीं जब भी आपका मन करें जब भी आपका मजोरी फिल करो तो आप बना के खा सकते हो सबसे पहले तो मैंने दो बन कर सकते हो या गुड़क प्रियोग कर सकते हो इसको पहले मैंने मिक्सी में पीछ लिया ताकि एक भी गुठलिया ना रहा है जब इसे दूद के साथ पीछे दो उसके पस चाथ चाथ एक ग्लास दूद डाला है उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करके और हमारा रेटी है करना सिख बहुत जदर टीस्टी लगता है अब रत के लिए बहुत ही ज़्याद़ पफीट है क्योंकि इसकी खाने के बाद आपको बिलकुल भूख नहीं लगने वाली है तो बहुत जदर हेल्दी और बहुत जदर टीस्टी वाला यह वाला ब्रेकफास्ट आपको ट्राइ करना जी था था एंक्स वाजीं